प्राचीन काल की बात है पद्मपुर गाओं में मुकुंद नाम का एक नाई रहता था मुकुंद प्रतिदिन बाजार के समय क्रेता विक्रेता का केश और डाधी बनाया करता था और उससे जो कुछ भी प्राप्त होता था उसी से उसके परिवार का पूरा भरण पोशन चल जाया करता था रोज रोज का ये बेसवात खाना अच्छा नहीं लग रहा है खाने में कान खोल के सुन लो कल जाके बजार से मचली नहीं लाए तो फिर देख लेना तुम्हारी चमडी उधेर के ही बना दूंगी आज मचली लेकर जाना ही होगा नहीं तो मेरी पत्नी इतनी खतरनाक है कहीं सचमुच मेरी खाल न उधेर ले मचली का भाव क्या है जी? तीन रुपे किलो कुछ सस्ता में नहीं होगा क्या? एकदम ताजी मचली है ताजा है तो मखी क्यों बैठी है? देखिए बाबु जी इतना बहस मत कीजिए वहाँ पे जींगा मचली है सड़ी हुई ले जाईए पैसा नहीं देना होगा कितना बदबु दे रहा है पेवकूफ इंसान बज्जार में ताजी मचली नहीं मिली थी क्या? हाँ पाया था तो लाया क्यों नहीं? तुम तो बोली नहीं ताजा लाओंगा किसाड़ा? मैं बोली थी ना मचली नहीं मिलेगा खाने को तो तेरी चमड़ी उधेर के बनाओंगी रुक तेरी चमड़ी उधेर रही हूँ चमड़ी तो लोग पांसुल से छुड़ाते हैं तेरी चमड़ी उधेरने के लिए बोली थी किससे उधाड़ूंगी ये तो नहीं कई थी उस मैं किसी तरह से आज बाज निकला चलू उस बरगत के नीचे थोड़ा आराम कर लेता हूँ बहुत दिन बाद एक खटा खटा आदमी दिखाई दिया है आज बहुत दिन बाद एक आदमी का मांस खाने का मिलेगा आज में तू पोखाऊँगा तुम कौन हो जी मैं भूत हूँ तू भारा ही गर्दन मरोड का खून प्यूँगा भूत नहीं हिम्मत हारने से नहीं चलेगा तुम्हारी हिम्मत तो कम नहीं है जानते हो तुम्हारे जैसे मैं पहले एक भूत पकड़ा है रूपो दिखाता हूँ जह देखो दिखाई दिया अब तुम्हारी बारी है ना ना भाई अम मैं खून नहीं पिऊंगा अब मैं जा रहा हूँ वाह ना करता हूँ कि तुम्हारे कोई नख्सान नहीं पहुंचाऊँगा तुम जो चाहोगे वह तुम्हें दूबगा ठीक है अब तुम मुझे एक घड़े मुहर दो ठीक है ठीक है मैं अभी दे रहा हूँ अभी ये लो अब मुझे छोड़ दो मेरे भाई ठीक है अब जाओ भगो यहां से आरे माम रे माम आहां हाँ क्या आब बोल रहे हो एक घड़ा सोना हाँ एक घड़ा मुहर यह देखो ये बगवान कितना सारा सोना है भूत के दिये हुए एक घड़ा मुहर को पाकर मुकुंद आज उस इलाके का सबसे बड़ा आदमी बन गया है अजय को पाकर मुपवान कितना आदमी बन गया है आजय को पाकर मुपवान कितना आदमी बन गया है आजय को पाकर मुपवान कितना आदमी बन गया है आजय को पाकर मुपवान कितना आदमी बन गया है आजय को थो पाकर मुपवान कितना आदमी बन गया है